क्या आपको भी सारे Stadiums unlock करने हैं एंड हर मैच में डिफरेंट अलग अलग स्टेडियम चेंज करके एक्सपीरियंस लेना है हर स्टेडियम का? अगर हाँ तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप सारे स्टेडियम कैसे अनलॉक करने वाले हैं। एंड एक क्वेश्चन था आप लोगों का मेरे से, कोई कमेंट में आया था कि मैंने सारे स्टेडियम कैसे अनलॉक कर रखे हैं। तो आप जहाँ तक देख सकते हैं, देखिए सारे के सारे स्टेडियम मैंने अनलॉक कर दिए हैं, ठीक है। उसका आंसर भी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, लेकिन आगे। और क्या आप अपने 10 सेकंड निकाल कर इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, इससे मोटिवेशन मिलता है और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल दो टाइप के Stadiums होते हैं, एक जो परमानेंट स्टेडियम होते हैं एंड दूसरे जो temporary. Temporary and permanent stadium, ये दो टाइप है ये Stadiums की, ठीक है। परमानेंट स्टेडियम सिक्स होते हैं, छः स्टेडियम आप देख सकेंगे यहाँ पे, देखिए one two three four five six stadiums है, ठीक है। ये सिक्स स्टेडियम होते हैं परमानेंट। एंड पहले हम बात करते हैं टेम्परेरी स्टेडियम करते हैं। टेम्परेरी स्टेडियम वो होता है जो इवेंट में आता है and event to event change होते रहता है। जैसे अभी यूरोस चल रहा है, ठीक है, देखिएगा आप, यूरोस का स्टेडियम है एंड उसके ऊपर जो स्कोर लाइन होता है वो भी यूरोस के स्टाइल में लिखा हुआ है। वैसे ही हर इवेंट के लिए वो चेंज हो जाता है, ठीक है। उनको आप इवेंट मोड में सिर्फ खेल सकते हैं, लेकिन मेन मैचेस जैसे कि head to head, attack versus attack, उन सब में या मैनेजर मोड में आप उनको यूज़ नहीं कर सकते बिल्कुल भी। वो सिर्फ इवेंट के लिए एंड इवेंट के साथ वो चले जाएंगे, तो इसलिए वो टेम्परेरी स्टेडियम खेल सकते हैं। इसका मतलब कि टेम्परेरी स्टेडियम आप नहीं खरीद सकते, पर आप परमानेंट स्टेडियम तो खरीद सकते हैं। अब बात करते हैं परमानेंट स्टेडियम जो आपको दिख रहे हैं, टोटल सिक्स परमानेंट स्टेडियम है fc mobile में। अभी के लिए यही छः स्टेडियम है, उसके अलावा नहीं है। लेकिन इनका डिफरेंट मोड्स या वर्जन भी आप बोल सकते हैं वो आता है। जैसे कि फर्स्ट स्टेडियम में डे है, ये आपको यहाँ पर आई बटन पे दबा के दिखाता हूँ मैं, day, cloudy, dusk, night and foggy. ये अलग अलग देखिए, अभी नाइट में अलग दिख रहा है, डिफरेंट वर्जन दिख रहा है इसका, या मोड दिख रहा है आप कह सकते हैं। मोड ज़्यादा बेटर वर्ड होगा उसके लिए। देखिए ओलंपिक के अंदर क्लाउडी अलग हो जाएगा, नाइट अलग हो जाएगा। एंड ये देखिए इसके अंदर डे है ओनली अवेलेबल मेरे पास, इसमें ओनली क्लाउडी है। अलग अलग मोड में Stadiums अलग तरीके से दिखता है, डिफरेंट लुक हो जाता है स्टेडियम का। तो अब मैं बताता हूँ कि मेरे को सारे स्टेडियम अनलॉक कैसे हुए एंड मैंने कैसे बाई किए। मेन थिंग, सबसे पहली बात, स्टार पास। स्टार पास में जब भी आप आएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे स्टेडियम ज़रूर होगा। हर स्टार पास में एक स्टेडियम ऑब्वियसली होगा। ये स्टेडियम ओलंपिक है, इसमें फॉगी वेदर मिल रहा है। मेरे पास फॉगी वेदर वाला नहीं है अभी तक, इस बार मुझे वो भी मिल जाएगा। मोड है ये, स्टेडियम है यही मेरे पास, बट इसका अलग वर्जन है।
मोड है वो मिल जाएगा, तो उसके बाद मैं उसको भी यूज़ कर सकूँगा। तो एक और तरीका था पहले, बट वो तरीका अभी नहीं है डायमंड से बाय करने का। स्टोर में आप जा सकते थे एंड आप यहाँ से बाय कर सकते थे चाहते तो। डायमंड्स बहुत रेयर डायमंड है, थाउजेंड डायमंड में आपको एक स्टेडियम मिल जाता था। तो जितने भी अवेलेबल थे मैंने उस टाइम सारे बाय कर लिए थे, ठीक है। लेकिन अब वो ऑप्शन नहीं है, आप वो तरीके से बाय नहीं कर सकते। इसलिए आपके पास वन एंड ओनली ऑप्शन है स्टार पास। स्टार पास के मिशंस कंप्लीट करना, उसके वजह से ही आप अपने Stadiums कलेक्ट कर पाएंगे अलग अलग वेदर के साथ, अलग अलग स्टेडियम के साथ। जैसे ही स्टार पास है ये एंड होगा फोर डेज़ में, उसके बाद क्या होने वाला है कि नया वेदर, नया स्टेडियम आएगा विद न्यू वेदर, ठीक है। अब ये देखते रहिएगा एंड ये मिशंस कंप्लीट कर लेंगे तो आपको ये स्टेडियम मिल जाएगा। आपको स्टार पास में प्रोग्रेस करते रहना है एंड प्रोग्रेसिंग के साथ ही आप ये अनलॉक कर लेंगे स्टेडियम एंड क्लेम करना है, जो कि डायरेक्टली आपके अकाउंट में ऐड ऑन हो जाएगा एंड आपके लिए वो अनलॉक हो जाएगा। बाय करने का, डायरेक्टली बाय करने का कोई ऑप्शन नहीं है, बस यही इकलौता रास्ता भी बचा है। पहले स्टोर से आप बाय कर सकते थे बट अभी वो fc mobile ने वो बंद कर दिया है वो वाला ऑप्शन। ओनली स्टार पास आपके पास ऑप्शन है, आपको प्रोग्रेस करना है, क्लेम करना है एंड यूज़ करना है। उसके बाद जाने से पहले एक और चीज़ बता दूं, आपको स्टेडियम में चेंजेस कैसे करने हैं। लाइक देखिए, आप हेड टू हेड के हिसाब से सबके लिए सेम है, manager mode attack versus attack and head to head के लिए आपको क्या आना है, यहाँ पे दिख रहा होगा होम स्टेडियम, उस पर क्लिक करना है एंड आपको जितने भी स्टेडियम दिख रहे हैं आपको किसी भी, भी क्लिक करके सिलेक्ट क्लिक करना है, ठीक है। उसके अलावा आप मोड चेंज करना चाहते हैं तो देखिए अब मैं आया जिसमें दो से तीन मोड है, लाइक स्टेडियम ओलंपिक में ही है, देखिए मैंने उसको क्लाउडी कर दिया, ये मैंने उसको नाइट कर दिया। फॉगी अभी अवेलेबल नहीं है तो आप फॉगी कर सकते हैं अगर आप वाले में अवेलेबल है। ये नाइट पकड़ के सिलेक्ट कर दिया, इस हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं अपना जो भी स्टेडियम आपने क्लेम किया है वो आप सिलेक्ट करके प्ले कर सकते हैं इसको, ठीक है। Thanks for watching the video. Video आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी वीडियोस के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।